हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to your very own Patel's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बनाऊंगी honey chilli potato बहुत ही इजी एंड सिंपल तरीके से और इंस्टेंटली बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ले लिया है दो टेबलस्पून ऑयल पैन में और उसके अंदर ऐड कर दिया एक टीस्पून अदरक चॉप किया हुआ और एक टीस्पून लहसुन चॉप किया हुआ। इसके अंदर एक हरी मिर्ची भी चॉप करके ऐड कर दी है और उसकी खुशबू फैलने लगे। उसके बाद मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है प्याज और कैप्सिकम, मतलब शिमला मिर्च और अनियन, और उसको भी एक मिनट के लिए सौटे करना है। उसको पूरा सॉफ्ट मैं नहीं करूँगी और बाद में मैं इसके अंदर सारे सॉसेस ऐड कर दूँगी। तो बस ये अच्छे से सौटे हो गया है। तो एक टीस्पून रेड चिली सॉस, एक टीस्पून ग्रीन चिली सॉस, एक टीस्पून सोया सॉस और एक टीस्पून विनेगर ऐड करूँगी। और बाद में मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी black pepper powder half teaspoon और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये सारे सॉसेस में भी नमक होता है, इसके लिए मैं नमक बहुत ही कम ऐड कर दूँगी और उसके अंदर कॉर्नफ्लावर की स्लरी बनाकर ऐड कर दूँगी। तो मैंने हाफ टी स्पून कॉर्नफ्लावर ले लिया था, उसको तीन से चार टेबल स्पून पानी में घोल लिया और बाद में इसके अंदर ऐड कर दिया। तो आपको अगर बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप कम भी ले सकते हो या फिर आप स्किप भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं कॉर्नफ्लावर की स्लरी ऐड कर दूँगी। बाद में मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी एक टेबलस्पून हनी यानी कि शहद और ऐड कर दूँगी थोड़े से तिल। तो ये सॉस मेरा रेडी हो गया है। अब मैं ये मैंने हनी ऐड कर दिया और सेसमी सीड्स यानी कि तिल थोड़े से ऐड कर दूँगी, इससे उसका लुक और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो बस मैंने वो सॉस को साइड में रख दिया और अब मैं क्या करूँगी कि फ्रेंच फ्राइज़ को इस तरीके से फ्राई कर लूँगी। थोड़े से क्रिस्पी हो जाए तब तक हमें इसको अच्छे से फ्राई करने हैं। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत इजी एंड सिंपल है, आप लोग ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बताना। तो ये फ्राइज़ को मैंने फ्राई कर लिया और सॉस के अंदर अच्छे से मिक्स कर लिया। अब मैं दो मिनट के लिए इसको अच्छे से मिला लूँगी और बाद में मैं इसे सर्व कर लूँगी। तो पहले सॉस बनाइए, फिर फ्राइज़ को फ्राई कीजिए क्योंकि ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये मेरे instant honey chilli potato ready है। I hope आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। दुआओं में ज़रूर याद रखना। Thank you. अल्लाह हाफिज़।